हेलो दोस्तों, आपका एक बार फिर से स्वागत है हमारे YouTube channel में। आज की वीडियो में हम आपके लिए लाए हैं भारत की पांच सबसे अधिक माइलेज देने वाली कार्स। तो दोस्तों, वीडियो को शुरू करने से पहले अगर आप हमारे चैनल में पहली बार आए हैं तो हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को शुरू करते हैं। नंबर पाँच पर है Maruti Celerio। इस कार की कीमत India में पाँच लाख चौवालीस हजार रुपये ऑन रोड से शुरू होती है। इस कार में नौ सौ अट्ठानवे सीसी का इंजन दिया गया है जो पैंसठ बीएचपी की पावर, नवासी न्यूटन मीटर का टॉर्क और 19 किलोमीटर प्रति लीटर की माइलेज देता है। नंबर चार पर है Maruti Swift। इस कार की कीमत India में सात लाख अट्ठाईस हजार रुपये ऑन रोड से शुरू होती है। इस कार में एक हज़ार एक सौ सत्तानवे सीसी का इंजन दिया गया है जो 80 बीएचपी की पावर, 111 न्यूटन मीटर का टॉर्क और 20 किलोमीटर प्रति लीटर की माइलेज देता है। नंबर तीन पर है Honda City Hybrid। इस कार की कीमत India में इक्कीस लाख बानवे हजार रुपये ऑन रोड से शुरू होती है। इस कार में एक हज़ार चार सौ अट्ठानवे सीसी का इंजन दिया गया है जो छियानवे बीएचपी की पावर, 127 न्यूटन मीटर का टॉर्क और 21 किलोमीटर प्रति लीटर की माइलेज देता है। नंबर दो पर है Toyota Urban Cruiser Hyryder। इस कार की कीमत India में बारह लाख पिचासी हजार रुपये ऑन रोड से शुरू होती है। इस कार में 1490 सीसी का इंजन दिया गया है जो इक्यानवे बीएचपी की पावर, 122 न्यूटन मीटर का टॉर्क और 21.2 किलोमीटर प्रति लीटर की माइलेज देता है। नंबर एक पर है मारुति ग्रैंड विटारा। इस कार की कीमत India में बारह लाख बासठ हजार रुपये ऑन रोड से शुरू होती है। इस कार में 1490 सीसी का इंजन दिया गया है जो इक्यानवे बीएचपी की पावर, 122 न्यूटन मीटर का टॉर्क और 23 किलोमीटर प्रति लीटर की माइलेज देता है। तो दोस्तों, आज की वीडियो यहीं पर ही खत्म होती है। अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक और चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें।